Hello friends, welcome to my YouTube channel SPMATH classes में। व्यूअर्स, बात करेंगे यूपी scholarship में। जैसे कि आप थंबनेल में देख ही चुके होंगे, हम बात करने वाले हैं यूपी scholarship बीएड में obc के लाखों छात्र छात्राएँ scholarship जो वंचित हो गए हैं। इन छात्रों की कैसे scholarship मिल सकती है और क्या अब scholarship मिलेगी या नहीं मिलेगी, हम इस पर बात करने वाले हैं। तो बात करेंगे कि क्यों scholarship इनको नहीं मिल पाया है। व्यूअर्स, बात करेंगे scholarship क्यों नहीं मिल पाया है। तो व्यूअर्स, इसमें बताया जा रहा है शासन के द्वारा बजट कम होता है। जैसे scholarship तीन तरह के लोगों को दी जाती है। पहला जो होता है सामान्य को, दूसरा जो होता है obc को, और तीसरा जो होता है एससी को दिया जाता है। एससी की scholarship पूरी इसलिए हो जाती है क्योंकि 40% धनराशि जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देती है और 60% जो है धनराशि स्टेट गवर्नमेंट देती है। इसीलिए एससी के सभी छात्रों को, एससी और एसटी और माइनॉरिटी के सभी छात्रों को scholarship की धनराशि मिल जाती है। और यही बात करें अगर हम सामान्य छात्रों की, जो सामान्य वर्ग के छात्र होते हैं, इनकी संख्या कम है, इसलिए इनको भी बजट पूरा पड़ जाता है, scholarship लगभग सभी लोगों को मिल जाती है। obc में क्या बात करें, obc में छात्रों की संख्या अधिक है, इसीलिए obc के सभी छात्रों को scholarship नहीं मिल पाती है। इस पे छात्र को इस पे सरकार को विशेष ध्यान देना चाहिए कि यदि obc के छात्रों की संख्या अधिक है तो उनके लिए अधिक से अधिक बजट का प्रावधान किया जाए, क्योंकि अगर वो अधिक बजट उनके लिए पास होगा तभी अधिक से अधिकतम छात्रों को मिल पाएगा। और बराबर जो है कि बजट देना सुनिश्चित करना भी इसमें सही नहीं लगता है, क्योंकि देश में अगर सबसे ज़्यादा टैक्स भी दे रहे हैं तो obc के लोग ही टैक्स दे रहे हैं देश को सबसे ज़्यादा। तो यहाँ पे अगर इनकी संख्या अधिकतम है, एक टैक्स तो भी अधिकतम दे रहे हैं, तो इनको scholarship देना अति महत्वपूर्ण जरूरी है। और हम बात करेंगे यहीं पे कि scholarship कैसे दिया गया है जिन छात्रों को मिला है। तो व्यूअर्स, हम बात करते हैं कि scholarship कैसे दिया गया है। तो इसमें हुआ है क्या, जिन छात्रों का जैसे अगर आप बीएससी किए थे या बीए किए थे या बीटेक करके आप जो है जो है बीएड कर रहे हैं, तो आपके जो पिछले सत्र का पिछले सत्र का जो मार्क था, जो आपके बीए बीएससी बीकॉम के नंबर्स थे, उस नंबर के प्रतिशत के आधार पे सभी छात्रों को scholarship दी गई है। अभी तक हमने जितने छात्रों को देखा है, अधिकतर छात्रों का जिनका 70% के आसपास था, 70% के दो एक नंबर कम, दो एक नंबर ज़्यादा, उन्हीं छात्रों की scholarship प्राप्त हुई है और उससे कम रहने वाले छात्रों को scholarship की धनराशि की अभी प्राप्त नहीं हुआ है। और व्यूअर्स, बात करेंगे क्या आगे जो है कि scholarship दी जा सकती है। व्यूअर्स, इसके लिए ऐसी कोई सूचना नहीं मिल रही है कि आगे scholarship दी जा सकती है। हमें हमारे जो obc के नेता बनते हैं, obc के हितैषी बनते हैं, उन नेताओं को इस समय आवाज़ उठानी चाहिए, जनता में नहीं, उन्हें सदन में जा कर के कहना चाहिए कि obc के छात्रों की scholarship नहीं मिली है, तब हम जाने कि obc के वे हितैषी हैं। जनता के बीच में भाषण तो कोई भी दे सकता है, लेकिन सदन में बोलना ही एक अच्छे नेता का जो है कर्तव्य होता है। obc की scholarship छात्र तड़प रहे हैं, इधर उधर ढनक रहे हैं, छात्र समाज कल्याण ऑफिस से लेकर के स्कूल तक चक्कर काट रहे हैं scholarship के लिए। क्या इन obc के नेताओं को थोड़ा सा फिक्र नहीं है कि सदन में उठ करके खड़े होकर के कह सकें कि obc के छात्रों की scholarship नहीं आई है? एक भी नेता सदन में खड़ा होकर के नहीं कह सकता कि obc के छात्रों की scholarship आई है। तो व्यूअर्स, आप सभी लोग ढेर सारे मित्रों के पास शेयर करिए, जिससे कि इस बात को ढेर सारे स्टूडेंट्स सुने और जिससे कि विपक्ष के नेता जो है सदन में आवाज़ उठाएं कि obc छात्रों की scholarship दी जाए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।